हाई फ्रेंड्स आम काजर वेल्टाम इतना यूट्यूब चैनल पढ़ाई फ्रेंड्स आज क्वाइंट के टिटोरियल में हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है प्रॉफिट एंड लॉस यानि की लाग और हानी आज हम लाग और हानी की बारे में पढ़ेंगे सबसे पहलों तो अगर आपने हमारी इस चैनल पढ़ाई को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीक इसे सब्सक्राइब कर देजे ताकि आप हमारे नए वीडियो को देख सके तो शुरू करते हैं हमारी आज की क्लास जो बेस्ट है प्रॉफिट आइं लॉस पे तो सामान चानि नहीं चानिक करते है और का जंद क्ला का था कर्ते है चंद करते हैं और कपर देख समान खहरिएक पर कोई बेचते हैं clickनow केुड फीद्या हैं तो हमें हमेशा हानी होती है यानि कि Loss होता है इसका मदलब है कि स्टीघ युद्र ज्यादा होगा और कम होगा तो हमें हमेसा लह सब्सक्राइब क गाँए yeahu यह हम देख सकते हैं हमारे पास किस फॉर्मूल्य ही स्टीप को दथि हैं और जो percentage profit या लॉस हम निकालते हैं वो हमेशा हम CP पर निकालते हैं यानि कि cost price पर ही निकालते हैं अब हम फॉर्मूले देख लेते हैं profit कब होगा जब SP ज़्यादा होगा यहीं SP-CP यह profit निकालने का हमारा फॉर्मूला है लॉस है अगर CP जाता है SP कम है तो CP-SP यह हमारा लॉस का फॉर्मूला हो गया profit percent या loss percent हम कैसे निकालते हैं profit अगर है तो profit अपन ले हम हमेशा CP हमने यहां पर बात किये percent profit या loss हमेशा हम CP पे ही calculate करते हैं इसलिए यहां हमेशा profit percent में CP होगा और loss percent में भी CP हम लेंगे ओके एक question simple सा देख के generally क्या होता है profit loss कैसे आता है क्या CP है क्या SP हम समझ लेते हैं इसको जैसे एक हमने यह example लिया है कोई बंदा है एक उसने 200 रुपय का कोई सामान खरी राया यानिकि इसका जो CP है A का वो है 200 अब उसने क्या किया है A ने अपना 10 percent profit लेकर B को उस सामान को बेच दिया है तो यानि कि B को उसने 220 रुपय में बेचा है और ये 220 इसका A का selling price हो गया लेकि B के लिए ये क्या है B के लिए ये इसका CP है और अगर A के बात करें तो A के लिए ये इसका SP हो गया यानिकि selling price हो गया अब B ने क्या किया B ने 5 percent का loss लेकर C को बेच दिया अब C को जब उसने बेचा है तो यहाँ पर हमने 5 percent का loss लिखाल के देखा है 209 रुपय में B ने उस सामान को C को बेच दिया तो B के लिए ये price क्या हो गई? ये हो गई selling price B की लेकिन C के लिए ये क्या है? C के लिए ये cost price है क्योंकि इसमें 200 रुपय में उस सामान को खरीदा है तो यहाँ से हम देख सकते हैं CP, SP का concept और profit and loss के साथ अब हम आते हैं हमारे questions पे हमने यहाँ पर different type के questions लिए हैं तो उसे हम solve करते हैं A man got a cycle in rupees 560 in how many in how much shall he sell so as to lose 10% A man got a cycle एक आदमी जिसने कितने में 500 साथ में उसे cycle मिली है कर आगी कितने में वो उसे बेचे कि उसे 10% का loss हो जाए यानकि हानी हो तो इसे हम solve करते हैं question को यहाँ पर हम देख सकते हैं कि इसके लिए इस आदमी का CP है वो है 560 यानकि cost पर उसमें पान सो साथ में उसे खरीदा है हमें यहाँ पे selling price निकालना है ओके तो हम देखते हैं selling price इस उपर तो हमारा हो जाएगा CP इन्टू 100 माइनस जो loss है हमारा यानकि loss percent ओके अपॉन 100 अब हम देख सकते हैं SP निकालने के लिए CP हमें हमारे पास क्या है 560 हम इसे यहाँ रख लेंगे ओके 100 माइनस गौस 100 पर से हम 10% माइनस करेंगे तो सीधे हमारा आ जाएगा 90 ओके 90 percent upon 100 अब हम यहां पे देखते हैं तो यहां से हम एक 0 यहां से गया और यह यहां से अब हमारा हो गया हम इसे सॉल्व कर लेंगे होजागा 4 960 54 हो गया तो 4 हो गया हमारा और 95 जा 45 और 5 हो गया हमारा 50 यानि कि 504 रुटीस हमारा जो SP आया है वो 504 यानि कि 504 रुपए में यह आदमी अगर उस ताइकल को बेजेगा तो उसे 10% का लॉस होगा ओके अब हम आते हैं हमारे सेकेंड कोश्चन पर बाइस सेलिंग अट्वाइं रुपीज 390 शॉप कीपर गेंस 20% 5CP इसमें यह कह रहा है कि एक ट्वाइब को शॉप की पैड़र उसमें ट्राइब को 390 में बेचा है उस पर उसने 20% का क्या है प्रॉफिट कमाया है इसका मतलब यह जो हमारा 390 है कि हमारा सेलिंग प्राइस है इसमें 20% प्रॉफिट इड़ है पहले से और हमें यहां पे क्या निकालना है सीपी निकालना है तो सीपी निकालनाची लिए सिंपल हम की फॉर्मूला रख लेंगे 390 यहीं कि SP इंटू हमारा हमेसा जेवर सीपी हमेसा हंडें मानकर चलते हैं तो यहां हम हमड़ेट करेंगे और 120% का वो गेल लेकर यह हमारा आया, तो यह हम 120 यहां रख लेंगे, इसे simple हम solve कर देंगे, ओके, 25 चार, 10, 26 चा 12, 6 हम इसे खतम कर देंगे, 66 चार, 36, और यह हमारा आदाएगा, 65 चा 30, यहां से हम इसे multiply कर लेंगे, 55 चा 55, 56 चा 30, और 2 हमारा क्या भी, यह 325 हमारा answer हमें में लिया, इसका मतलब यह है कि उस चौप की पर में 325 का वो सामान पर्चेस किया था, जिसे उसने 390 में बेचा, 20% का profit लेकर, ओके, अब आते हैं हमारे 3rd question पे, a trader sells the horse for Rs. 540 and lost 10% for how much should he sell it so as to gain 10% a trader sells the horse for Rs. 540, सबसे पहले तो हम यह सब पर्स पार्ट देखते हैं, कि trader ने क्या किया है, 540 का horse को बेचा है, लेकिन उस पर क्या 10% का उसको loss हो गया है, तो सबसे पहले हम यहां से CP निकालते हैं, कि उसने आकर खरीदा कितने में था, तो CP निकालने के लिए यहां पर हम देखते हैं हमारा, CP is equal to, SP हमारा क्या है, 540 है, into हमारा क्या हो जाएगा, यहां पर 10% का loss लेकर उसने खरीदा है, तो यह हमारा हो जाएगा, 100 upon 90, अब हम यहां पर निकाल लेगे हमारा, 960 हो जाएगा, 44 योगा 600, यानि कि उसने 600 का होर्स करीदा था और 540 का बेचेद, उसको 10% का loss हो गया, CP हमें मिल चुका है, अब हम कोर्षिन के दूसरे पार्ट को देखेंगे, पर how much should he sell, it's as to gain 10%, आप यह क्या रहा है कि कितने में बेचेंगे, उससे 10% का profit हो, तो अब हमेशा profit या loss हम किस पर calculate करते हैं, CP पर करते हैं, यह हमारा CP हमें 600 बिल चुका है, अब हम क्या करेंगे, SP निकालना है तो यह से हमें, SP निकालने हैं हमें हमें हमारा CP मिल गया है, 600, ओके, अब हमें क्या करे रहा है, हमें 10% का profit लेकर बेचना है, तो यहां में आ रहा हो जागा 110 अपन 100, अब यह हमारा आ गया 660, इसका क्या मंदर है, 660 रुपए में अगर वो होर्स को बेचे, तो उसे 10% का profit होगा, ओके, नामिकामाद, फोर्थ कोश्चन, A man sold two cows for rupees, 25,500 each, एक आदमी है जिसने दो गाय बेची है, और दोनों क्या है, दोनों की each, दोनों की अलग अलग की मत है, 25,500, और one, he gained 20%, एक पे उसने 20% का लाग कमाया, and on other, he lost 20%, और दुसरे पे 20% की हाईनी हो गई, उसको यहीं लॉस हो गया, find gain or loss percent, हमें पूरे ट्रांजेक्शन का gain या loss percent निकालना है, friends, इसका एक general तरीका है, जो बहुत बड़ा है, वो आप यह करेंगे, कि आप दोनों के CP निकालेंगे, CP को आपस में add करेंगे, फिर देखेंगे, दोनों के SP को add करेंगे, देखेंगे कौन जाता है, कौन कम है, तो उससे आपको पता चलेगा कि loss या profit हो रहा है, उसके बाद आप percentage निकालेंगे, लेकिन एक छोटा shortcut में था नडर, जो मैं आपको बता रहे हूं, ऐसे questions में, जहां पर दो सामान या दो चीज की बार दी हुई हो, जिनकी price सेम हो, और जिस पर सेम पर्सेंटेज के profit या loss हो रहे हो, तो वहाँ पर हमेशा क्या होता है, loss ही होता है, कभी profit नहीं होता, और loss ही होता है, और इसका simple side formula है, वो मैं आपको बता रहे हूं, loss percentage से point हो निकालने के लिए हम यहाँ पर करेंगे, यहाँ पर यह formula हमारा है, जो common, क्यूंकि दोनों में common gain और loss, क्यूंकि 20% ही loss हो रहा है या profit हो रहा है, तो common gain और loss और upon हमारा percentage यह हो जाता है, square, इसका हम square करेंगे, upon hundred करेंगे, अब हम यह देखेंगे, क्यूंकि इस question में हमारा common gain और loss क्या है, तो 20% है, यानि कि 20 का square हो जाएगा, upon क्या हो जाएगा, hundred, जब square हम पोलेंगे, तो यहाँ हमें मिलेगा, four hundred, four hundred upon hundred, यह दो zero से दो zero हमारा चला गया, यहाँ पर 4% का में क्या आगया, loss, तो यह हमारा एक shortcut method है, short trick से इस तरह के question को solve करने की, और ऐसा question अक्सर exam में पूछा भी जाता है, तो यह short trick से आप बहुत जल्दी, कुछ ही second में इसको कर सकते हैं, ने तो एट general तरीका है इसका, उससे करने में आपको बहुत time लग जाएगा, तो friends हमने आज यहाँ profit and loss के topic में different type के questions देखें, इसके formula पो समझा, I hope you understand all these questions, ओके friends, I will be back with some other relation और अगर आपको यह हमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं, तो आप इसे share करिए, like करिए, comment करिए, किसी और वीडियो के साथ मैं आप से फिर मिलूँगी, ओके, बब बाई